आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ premirepro का बीटा वर्जन। तो आप देख सकते हो ये वर्जन है 25.10 बीटा वर्जन है। इसको कैसे यूज़ करना है मैं आपको बताता हूँ। तो आप देख सकते हो इसका इंटरफेस वगैरह आप बहुत ही इजी से इसका जो है चेंज कर सकते हो। तो आपको अगर इसका इंटरफेस वगैरह चेंज करना है तो आपको जनरल में जाना है। जनरल में जैसे ही आप जाओगे तो आपके पास अलग अलग ऑप्शन है। डार्केस्ट भी कर सकते हो, डार्क भी कर सकते हो और लाइट भी कर सकते हो। तो फिलहाल मैं डार्केस्ट रखता हूँ, इसको कर देता हूँ ओके। इसका जो मेन फीचर है वो है एआई टूल। तो यहाँ पे आप देख सकते हो Generative Extend Tool, इसको यहाँ पे क्लिक करके इसको मैं करता हूँ ड्रैग। दो सेकंड की जो क्लिप है ये इजीली एक्सटेंड करता है। इसके कुछ कंडीशन भी है, जैसे कि आपका जो क्लिप है वो 4K नहीं होना चाहिए, 10 बिट नहीं होना चाहिए, ये 8 बिट पे ही काम करेगा और आपका जो फ्रेम रेट है वो 30 से लेके 25 के अंदर ही होना चाहिए। अगर उससे कम होता है तो ये वर्क नहीं करता है। यहाँ पे मैंने एआई जनरेट कर दिया है, तो इसका एक बार अपन चेक करेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो दो सेकेंड जो है मेरे एक्सटेंड हो गए हैं। ये बिल्कुल भी एकदम रियल लगता है। हल्का सा यहाँ पे आप मोशन भी देख सकते हो, बहुत ही बढ़िया से यहाँ पे मोशन हुआ है। तो इस तरीके से इसका आप यूज़ करके बहुत ही अच्छे से टू सेकेंड तक आप इसको एक्सटेंड कर सकते हो और वीडियो के साथ ऑडियो भी एक्सटेंड होता है। और यहाँ पे कलर करेक्शन को भी इन्होंने बहुत ही ईजी कर दिया है। जैसे कि यहाँ पे ऑटो पे जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो मेरा जो कलर करेक्शन है वो यहाँ पे बहुत ही ईजी से हो जाता है। और एक इसमें बहुत ही बढ़िया इन्होंने फीचर दिया है, जैसे आप कंट्रोल इफेक्ट्स में जाके क्रॉप वगैरह मैनुअली ऐड करते थे, अब यहाँ पे इसकी ज़रूरत नहीं है। मोशन में आप क्लिक कर सकते हो, लेफ्ट टॉप राइट। तो thank you for watching. ऐसे और वीडियोस के लिए लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, फॉलो कीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो thank you for watching. ऐसे और वीडियोस के लिए लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, फॉलो कीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।